ओम्श्री महाप्रग्य गुरवेरा महा जिसके सांसों में रहता है शास्वत शांती का स्पंदन उस महाप्रग्य को वंदन सत्य अहिंसा अने कांत को अर्पित जिसका तन्मन उस महाप्रग्य को वंदन जिसके सांसों में रहता है शास्वत शांती का स्पंदन उस महाप्रग्य को वंदन इस बिष्ट्व में जितना काम हो रहा है वै बल के द्वारा हो रहा है बल के बिना सक्ती के बिना कोई भी काम नहीं होता इसलिए कहा गया कि निर्वीर्य कि करिश्य की जो निर्वीर्य है बल रही ते वे क्या करेगा एक आदमी ने किसी से पूछ लिया कि तुम जंगल जा रहे हो जंगल की यात्रा के लिए और सामने सेर मिल जाएगा तो तुम क्या किरोगे आज मिने उतर दिया फिर मैं क्या किरूँगा जो करना वही करेगा बस मैं क्या किरूँगा फिर वही करेगा तो जहां मनोबल नहीं होता वहां सक्ति काम नहीं देती हम एक निष्टे पर पहुँँच जाएं कि बाहर का बल भी तभी काम देता है जब हमारा भीतर का बल अच्छा है और भीतर के तीन प्रकार के बल हैं सरीर बल वाग बल और मनोबल एक सरीर का बल एक बानी का बल बड़ी शक्ति है बानी भी एक सब्द में सारे दृशिकों बदल देती है और एक है मनोबल मन का बल मन का बल अधिक प्रकार है जब तक मनोबल ठीक रहता है सरीर भी काम देता है मनोबल कम होता है और कहता है मेरी तो सारी शक्ति expected गी घुटने ठिक गए बस मैं कुछ नहीं कर सकता यह घुटने क्यों ठिकते हैं यह कमजोरी क्यों आती है कि मनोबल ठीक नहीं है इसलिए एक समझदार व्क्ति के लिए आवश्च के है कि मनोबल का विकाश होता रहे वे कम ने हो सरीर का बल अवस्ता के साथ कम होता है पर बानी का बल कम हो ये कोई जरूरी नहीं है और मनोबल कम हो ये भी कोई जरूरी नहीं है बुढ़ापे में भी मनोबल बढ़ सकता है जिनका मनोबल कम हो गया उनके लिए बुढ़ापा बड़ा दुख़द होता है सताने लग जाते है मुझे कोई पूस्ता भी नहीं मेरे पास कोई आता नहीं मेरे कुछ ऐसा नहीं होता बस ये नकारात मगभाव आते रहते हैं वो बुड़ा पा और दुख देने लग जाता है और जिसका मनोबल होता है कोई परवा नहीं करता अकेला ही बहुत है बस अकेला बहुत है एको हम असायो हम किसो हम अपरिच्छने स्वपने पेवं विधा चिंता म्रियन द्रस्य नजाये थे सिंग कभी नहीं सोचता मैं अकेला हूं असाहा हूं कोई मेरी साहिता करने वाला नहीं है किसो हम सेर का सरीर पतला होता है पीछे का भाग तो बहुत किसो होता है और अपरी छदे मेरा कोई परिवार नहीं है ये ऐसी चिंता एक सिंग को जो अपने बल के लिए पराक्रम के लिए प्रसिद होता है सपने में भी ऐसी चिंता नहीं होती चिंता का कभी सपना भी नहीं आता कभी सोस्ता नहीं है उसका कारण है सरीर का बल और साथ में मनोबल भी है पराक्रम भी भूत है मनोबल भी भूत होता है उसका हम चिंतन खरें सुक से जीना है चाए बच्पन हो चाए योवन हो और चाए बुढ़ापा हो अगर सुक से जीना है सांती से जीना है तो मनोबल पर ध्यान देना बहुत जरूरी है हमें विचार करना होगा का मनोबल कम क्यों होता है इस पर भी ध्यान दे का मनोबल कम होने के कारण क्या है अगर कारण की खोज करें अनेक कारण है पर मैं जिस कारण को सबसे ज़्यादा महत्व देता हूँ वे कारण है अपना मान लेना अपना मान लेना बहुत सुक्समता से इस पर हमें विचार करना होगा अपना मान लेना जो ब्यक्ति घर को परिवार को पदार्थ को धन को जितना बहर का है उसको अपना मान लिया यहीं मन की कमजोरी शुरू हो गए मन को दुरबल बनाने का सबसे बड़ा तंत रहिया अपना मान लेना जो ब्यक्ति यह मानता है एको हम एकतवनु प्रेक्षा मैं अकेला हूँ अकेला आया हूँ अकेला जाओंगा और यह सारे संबंद है एक बीच के संबंद है बीच का रास्ता पड़ाव है बीच का पड़ाव जैसे गाड़ी जाती है रेल गाड़ी स्टेशन पर सेंक्रों लोग एकत्थे हो जाते है बाईवान पर जाना है वहां भी सेंक्रों लोग एकत्थे हो जाते है रेन बसेरे में भी सेंक्रों लोग एकत्थे हो जाते है कि जैसे ही गाली छुटी और सब अपने अपने चले जाएंगे स्टेशन में इतर ना अपने अपने चले जाएंगे सुबह हुआ सब अपने अपने चले जाएंगे अगर ये धारना रहती है तो परिश्थिती आने पर भी हमारा मनोबल कम नहीं होता और जब अपना मान लिया घर में चोरी हो गई धन चला गया मनोबल टूट गया या इंकम टेक्स के अधिकारी आए रेड डाली एर कुछ ले गए भई खाते ले गए मनोबल टूट गया घर का कोई जिक्ती चला गया और मनोबल टूट गया मकान बनाया बहुत बढ़िया भूकम पाया और मकान धे गया साथ साथ मनोबल भी धे गया क्यों गया मनोबल क्यों कमजूर बना कि हमने पर को अपना मान लिया था जो पराई बस्तु थी उसको अपना मान लिया इतना मानते कि मेरे काम के लिए है तब तो ठीक था कभी काम के लिए है हो भी सकता है नहीं भी हो सकता तब तक तो ठीक था पद अपना ही मान लिया अभिन्न मान लिया तो फिर दुख हो ना है अज़ दुख हुआ और मनोबल कमजोर हो जाएगा दुख के साथ मनोबल का बहुत संबंद है जैसे जैसे आदमी को दुख का अनुभव होता है वैसे वैसे मनोबल कमजूर होता चला जाता है उसके साथ बहुत गहरा संबंद है दुख ने आये तब तक तो ठीक है एद दुख आया हमने देखा बड़े बड़े लोग कहलाते थे दुख की स्थिति आई दुख की गड़ियां आई और प्रतिकुल परिश्थिति आई मनोबल भी काफूर हो गया कारण क्या हमारा मिठ्ध्या दर्शन मिठ्ध्या अवधारना और ये मिठ्ध्या रोंग कंसेप थे हमने गलत धारना बना ली सत्य को साथ नहीं चले हम हम मिठ्ध्या के साथ चले अगर सत्य के साथ चले तो फिर मनोबल कमजोर नहीं होगा ठीक है सचाई है दुनिया का नियम है है जो नियम को जानता है उसका मनोबल कमजोर नहीं होता दुनिया के निये में सारा हम सत्य को शीखार करें किन्तु आदमी बार बार सत्य को जुट लाने का प्रेत्न करता है और मनोबल कमजोर हो जाता है एक गत्वे ये मनोबल का बड़ा साधन है नमी राजर शी बिदे है इतने बड़े राजर और तत्वत ज्यानी सरीर में दाख ज्वर प्यदा हो गया दाख ज्वर ऐसी बुखार जो सरीर में जलल लाग जाती है जिसके आग की तरह जलल लगती है भयंकर दाख ज्वर हुआ चिकिच्चक बुलाए गए उपचार शुखाया गया कि चंदन घ्वर उसका लेप किया जाए महरानिया बेथी और चंदन को घ्वर ज्वर शुरू किया चंदन घ्वर जा रहा था अब दाख ज्वर इतना प्रबल था कि वे चुड़ियों की आवाज भी उनके लिए असय हो रही थी ये कोला हल कहां से हो रहा है कभी कभी ऐसा होता है कि कोला हल भी सुनाई नहीं देता और कभी कभी मंद आवाज भी कोला हल बन जाता है अलग-अलग मंद की परिष्ठितियां होती है ये कोला हल कहां हो रहा है ये आवाज क्यों आ रही है बड़ी अप्डिय लग रही है कानों को तब अधिकारियोंने का महराइश महराणिया चंदन घुष रही है आपके ये लेप करने के लिए चंदन का लेप करने के ली कुछ भी हो बंद करो इसको मुझे अच्छा नहीं लग रहा है पंद करो अधिकारी गए महरानियों से कहा आप ऐसा करें कि चंदन तो घिसना है पर और चूड़ियां उतार दे केवल एक चूड़ी ही रखें और सब उतार दे सब उतार दी आवाज बंद हो गई महराज ने कहा कि चंदन घिसना बंद कर दिया कि नहीं महराज गिशा जा रहा है तो आवाज तो नहीं आ रही है आवाज नहीं आ रही है तब अधिकारी बोले महराज महरानियों ने बड़ी समझदारी शिक काम किया है और चूड़ियां निकाल दी केवल एक चूड़ी सुहाग चिन्न के रूप में रखी है अब एक है तो आवाज नहीं आती है आवाज तो तब आएगी कि ज़्यादा दो हो ज़्यादा हो तब बस ये बात सुनी और दाघजवर्ग बदल गया कभी कभी ये बुखार दाख आते हैं रोग आते हैं वे भी एक नया संबोद लेकर आते हैं और एक दम बदल गया और बोले नमी एका की भलो दो ये मिला दुख हो बस अकेला होना अच्छा है जाँ दो मिले और वाँ दुख पैदा हो गया और जाँ दुख हुआ अरवा मनोबल घट गया ऐसा लगता है कि दाघजवर भी शान्त हो गया धारना की साथ साथ इतना मनोबल बढ़ा कि दाघजवर शान्त हो गया और नमी राज़सी खड़े हो गए और बस मैं तो अब एकत की सादना के लिए जाना चाहता हूँ ये राज़ को छोड़ रहा एकत मनोबल को बढ़ाने का इतना बड़ा साधन है कि मैं अकेला हूँ इसकी अनुभूती हमारी प्रवल बन जाए मनोबल को कोई खंडित नहीं कर सकता मनोबल को खंडित तब करते हैं कि मैंने दूसरे को मान लिया धन को अपना माना धन चला गया मनोबल भी चला गया साथ साथ में किसी द्यक्ती को अपना माना मित्र माना उसने धोखा दे लिया साथ साथ में मनोबल भी चला गया किसी भवन को माना और किसी ने अधिकार कर लिया जूटा ही केस कर लिया कौट में के मकान इसका नहीं मेरा है मनोबल भी तूट गया साथ जितने आप संयोग देखे संबंध देखे और उन पर विचार करें कि जहां जो संबंध हुआ है पदार्थ के साथ संयोग हुआ है संबंध हुआ है और वहां एक समस्या भी पैदा हुई है बिवा हुआ और तीन मैना भी नहीं वीटा हमारे पास आया कि अब तलाक की तैयारी कर रहा है कहते हैं अभी तो वह शूखा ही नहीं है ठीका भी नहीं शूखा है और पहले भी तलाक की तैयारी कि आपस में मेल नहीं हो रहा है मेल नहीं है दोनों का तो पहले बेमेल का मेल किया ही क्यों बेमेल का मेल किया ही क्यों यह तो पहले शोचने का होता है संबंद करते समय जो चिंतन किया जाता है वह यथार्थ का चिंतन नहीं होता यथार्थ नहीं होता या तो देखा जाता है कि धन बहुत मिलेगा बस बेमेल का कोई परवा नहीं चाहे एक आठका और एक साठका हो कोई चिंता की बात नहीं है धन बहुत मिलेगा या देखते हैं का रंग रूप कैसा है बीतर में तो चाहे चुला ही जलता हो बार से चमड़ी अच्छी लग रही हो बीतर में दावा नली सुलग रहा हो जब ये सारा संबंधों का एक मान दंड होता है और फिर संबंध तूटते हैं और साथ में कहते हैं हमारा तो मनोबल तूट गया ऐसी सिटियां घर में हो गई मनोबल तूट गया मनोबल तूटा तुमने मनोबल को बढ़ाने का रास्ता भी नहीं चुना कि मनोबल कैसे रह सकता है अगर यह संबंधों की दुनिया है और संबंधों की दुनिया में संबंधों पर सही डिश्टी कोड़ नहीं होता और संबंधों के साथ हमारा सट्ट का योग नहीं होता तो वा मनोबल चूपने का खत्रा हमेशा बना ही रहता है इस पर हम विशार करें कि मनोबल को बढ़ाना है या है उतको बनाए रखना है तो हमें सत्य की खोश करना जरूरी है हर आदमी कोई सत्य की खोश नहीं कर सकता हर आदमी कोई बैयानिक नहीं होता हर आदमी के पास बैज्जानिक दिश्टी भी नहीं होती किन्तु जिन सत्य के खोजियों ने सत्य को खोजा और अपने अनुभव हमारे सामने रखी उनकी अनुभव बानी का भी हमें जीवन में उपयोग करना है सुनना किसलिये है ये कोई रूड़ ही नहीं बननी चाहिए कि बखान सुनना है प्रवच्चन सुनना है सुनना इसलिए कि ऐसी अनुभव की बानी कोई हमारे सामने आए जिससे हमारे दुख कम हो असांती कम हो तनाव कम हो समश्याएं सुल सके और हमें कोई नया पथ दरसन मिल सके कुछ बानियां ऐसी होती है एकदम बदल देती है एकदम सारा चिंतन बदल जाता है अब नमीरा जरसी के सामने एक ही बात आई कि चुड़ी अके लिए आवाज नहीं हो रही है इस बानी से भी उन्हों ने इतना बड़ा सत्य खोज लिया कि बस दो होना ही दुख है और मैं अब एकदम की साधना करूंगा रूस में एक बड़े साधक हुई है गुर्जिये वे एकदम साधना के बड़े महत्वपूर्ण व्यक्ति थे उन्होंने बड़े प्रयोक किये वे पांच दस लोगों को एक कमरे में बंद कर दे तीन महिना तक बाहर नहीं जाने देते और केवल उनकी साधना का मैं अकेला हूँ बस इसी कानुभव करो कोई दूसरा नहीं है मैं अकेला हूँ अब तीन महिने के बाद जब ये बाहर आते सारी दुनिया बदल जाती हूँ उनकी इतनी सचाई कानुभव होता कि सारे संबंधों से होने वाले दुख समाप्त हो जाते मनोबल को बढ़ने का मुका मिलता मनोबल कभी नहीं तूटता हम जब जूटी जूटी आदतें जूटी विचार धाराएं जूटे कंसिप जूटी अधार नाएं पालते हैं तब भीतर ही भीतर में दुख पेदा होता है और वे दुख हमारे मनोबल को कम कर देता है इसलिए आप चाहें कि मनोबल बढ़े तो मनोबल को बढ़ाने का सबसे बड़ी आसादन है हमारा एकत्व का अनुप धान एकत्व की अनुप प्रेक्षा मैं अकेला हूँ अकेला आया हूँ अकेला जाना है और संबेदन मेरा अकेला है एक डेक्ति के पैर में चोट लग गई कहीं भी चोट लग गई दूसरे लोग सहानुभूती तो प्रदर्शित कर सकते हैं पर दर्द का अनुभव नहीं कर सकते दर्द का अनुभव किसको होगा कि जिसके चोट लगी है चाए दो भाई है सगे भाई बड़ा क्रेम है चाए मित्राया सब कहेगा कि मैं सहानुभूती प्रदर्शित करता हूं पत्रों में लिखते हैं सहानुभूती प्रदर्शित करता हूं पर संबेदन किसको होगा दुख का अनुभू किसको होगा उनको दुख का अनुभू नहीं होता वे तो बहर खड़े खड़े एक सहान होती प्रदर्शित कर सकते यह तो होता है एक विज़ार थी कि हाथ में चोट लग गई तो डाक्टर ने पट्टी बांगने शुरू की चोट लगी थी बाएं हाथ में और बाएं हाथ में डाक्टर ने पट्टी बांगने शुरू की तो भै बोला डाक्टर साथ इस पर मत बांदो पट्टी इस आथ पर बांदो बोला चोड़ तो यहां लेगी है इस आथ पर पट्टी क्यों कि जब मैं स्कूल में जाओंगा तो मेरे सब साथी हाथ इलाए लाकर संबेदना प्रियर्ट करिए और मेरा दर्द बढ़ जाएगा इसलिए आप पती हाथ पर बांदो अब दर्द का अनुभू किसको होता है बाएं हाथ को या दाएं हाथ को जिस आथ में चोट लगी है उस आथ को दर्द का अनुभू होता है पूरे सरीर को भी नहीं होता तो बना बाहर के ब्यक्तिको उसका अनुभव कैसे हो सकता है उस संबेदन नहीं हो सकता अनुभव नहीं हो सकता संबेदन हमारी वयक्तिकता है सामुदाइक तर वयक्तिकता कुछ चीजें हमारी सामुदाइक होती है धन सामुदाइक हो सकता है मकान सामुदाइक हो सकता है और बाहर की चीज़ें सामुदाइक हो सकती है पर जान संबेदन ये सामुदाइक नहीं होता है नितांत बयक्तिक होता है बयक्ति ही उसका नहों करता है दूसरे को पता नहीं चलता इसलिए कभी कभी ऐसा सुनते हैं किसी आदमी के शिर में भारी दर्द है कोई आकर पूशता है कैसा है अरे कैसा है बताओं कैसे मैं भोग रहा हूँ बताओं कैसे बताने की चीज नहीं मैं तो भोग रहा हूँ अब बताने से क्या होगा तुम समझ भी नहीं पाओगे एक ब्यक्ति के शिरदर्द है अब दूसरा ब्यक्ति पूस्ट तो सकता है कि कैसा है सानुभूती प्रदसित कर सकता है कभी तुम्हाई कष्ट हो रहा है पर अब दर्द कैसा है इसका अनुभू कोई दूसरा ब्यक्ति कर नहीं सकता क्योंकि दर्द, पीड़ा, अनुभूती, अनुभव, संबेदन, ये सारी बईयक्तिक बाते होती है, अधभूत नेत्र तुम्हारा, अधभूत नेन तुम्हारा, बस आक की आँख अधभूत है, जिस जक्ति की आँख साफ है, अधभूत है, उसके लिए दुनिया सुखमाई है और मनोबल को घटने का कोई मोका नहीं मिलता जिसकी आँख साफ नहीं है पग पग पर अतकता है मनोबल भी अतकता है तूटता है और समच्छा का समाधा नहीं होता तो अगर मनोबल को बढ़ाना है उसका सबसे बड़ा साधन है सम्यक दर्शन एक अद्वाजी सारी सम्यक दर्शन के अंग बनते हैं इसलिए हम प्रेटन करें कि हमारी आँख साफ बने और हमारी सम्मिक दर्शन का भी काश हो ओम हरादा ओम स्री महाप्रग्य गुरवे नमः गुरवे नमः गुरवे नमः ओम स्री महाप्रग्य गुरवे नमः गुरवे नमः गुरवे नमः अ्याए, प्रेवे नमः ठाज गुरव कर दो मैं ऑ्वे गुरवे नमः गुरवे नमः । यर वे थन ल मैफो फो ओम स्री नमः और लादारेव च्वे जिए हमारी नम बनते हैं 17 tent